नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों। आज की वीडियो में मैं काफ़ी सारे सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा जो आप रेगुलर मुझसे पूछते हैं। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं रेबीज़ के ऊपर, अलग-अलग टॉपिक पर वीडियो बनाई है, लेकिन फिर भी उनके नीचे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन होते हैं कि सर हमें कुत्ते ने काट लिया था, हमने वैक्सीन लगवा ली थी, दस दिन बाद फिर से काट लिया, क्या दोबारा वैक्सीन लगवाएं? सर मैंने तो दो ही वैक्सीन लगवाई थी, पूरी नहीं की थी, क्या मुझे वैक्सीन लगवानी चाहिए? सर मुझे तो दस साल पहले कुत्ते ने काटा था, मैंने वैक्सीन नहीं ली थी, क्या मुझे रेबीज़ हो सकता है? सर मुझे तो चूहे ने, बिल्ली ने काट लिया, क्या मुझे रेबीज़ हो सकता है? तो तरह तरह के सवाल पूछते हैं। एक वीडियो मैंने बनाई थी कि जब कोई रेबीज़ का पेशेंट पानी पीता है तो उसे फेंक देता है या उससे डरता है, वो हवा लेने से, सांस लेने से डरता है, क्यों? वो वीडियो पे इतने सारे कमेंट आए थे, उसी के अनुसार ये कमेंट को मैंने जोड़े और इनके आंसर देने की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा। तो सवाल नंबर एक है कि क्या मुझे चूहे से रेबीज़ हो सकता है? चूहे ने काट लिया, क्या रेबीज़ होगा? जी नहीं, चूहे के काटने से रेबीज़ नहीं होता है, लेकिन अगर कोई चूहा काट लेता है तो आप उसे स्प्रिट की मदद से, अल्कोहल की मदद से वहां से साफ कर लें, या फिर बीटाडीन की मदद से वहां से आप साफ कर लें। ये एंटीसेप्टिक होता है, इन्फेक्शन से बचाता है। रेबीज़ ना हो लेकिन और इन्फेक्शन आपको हो सकते हैं, इसलिए आपको उसे एंटीसेप्टिक से साफ कर लेना है। या तो बीटाडीन या फिर आप अल्कोहल इस्तेमाल कर सकते हैं, जो डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं अपने थर्मामीटर को साफ करने के लिए, या इंजेक्शन लगाने से पहले जो आपको स्वैब लगाया जाता है, रब किया जाता है, वो अल्कोहल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सवाल नंबर दो, आपने गाय पाली हुई है, भैंस पाली हुई है, उन्हें रेबीज था, तो उसके गोबर से या पेशाब से या उसका खून हमें टच हो गया है या शरीर पर लग गया है, तो क्या हमें रेबीज हो जाएगा? देखिए, ऐसे रेबीज नहीं फैलता है। रेबीज केवल सलाइवा, जो लार होती है, उससे फैलता है, और वो भी तब कि आपको कहीं कट लगा हुआ था, जख्म था काफी गहरा और वहां पर उसकी लार लग गई, तब आपको रेबीज हो सकता है। अदरवाइज अगर वो चाट रहा है या फिर आपको उसका गोबर, उसका पेशाब, उसका खून आपको लग जाता है या खून मुंह में भी चला जाता है, आपको रेबीज नहीं होगा। केवल सलाइवा से आपको रेबीज होता है, ओनली ओनली then के आपको जख्म पर वो लग जाए, तो डरने वाली बात नहीं, रेबीज आपको नहीं होगा। सवाल नंबर तीन, आपके पास कोई ऐसा एनिमल था जिसे रेबीज था और आप उसका मीट इस्तेमाल करते हैं, यानी आप उसके मीट को खाते हैं या फिर उससे आप जो दूध निकलता है वो आप दूध पीते हैं, बकरी है उसका दूध पी लिया, भैंस गाय है उसका दूध पी लिया, तो क्या मुझे रेबीज हो सकता है? देखिए, मीट खाने से अगर किसी जानवर को रेबीज है, आपने उसका मीट खा लिया या आप उसका दूध पी रहे हैं, डरने वाली बात नहीं है, कोई रेबीज आपको नहीं होगा, उसमें आप बिल्कुल डरे ना। हाँ, भले ही चाहे आप उसे कच्चा मांस खा लें उसका, चाहे आप उसे कुक्ड करके खा लें। भाई आप दूध लेकर के आते हैं, आप उसे कुक करते हैं, यानी आप उसे उबालते हैं, वायरस तो वहीं खत्म हो जाएगा। या फिर आप मीट बनाते हैं, उसे कुक करते हैं, वायरस तो वहीं पे खत्म हो गया। कच्चा भी आप खा लेते हैं, भाई कच्चा दूध भी पी लेते हैं तो भी नहीं होगा, लेकिन थोड़ा अवॉइड करें। ये नहीं कि हाँ जी मैं बचा रहूंगा तो फिर मैं उसे पीऊंगा जानबूझ के, उस गलती को कर रहे हैं, अनजाने में आप उस चीज़ को कर रहे हैं, कोई बात नहीं, जानबूझकर ऐसा ना करें कि बार बार उसके पास जाएं या कुछ उससे बार बार संपर्क में रहें।
सवाल नंबर चार, कुत्ते ने काट लिया और वहाँ पर जख्म हो गया, काफ़ी ज़्यादा जख्म हो गया, तो उस पर क्या हम पट्टी बाँध सकते हैं, क्या वहाँ पर टांके लगवा सकते हैं? रेबीज वाला अगर कुत्ता काट ले और जख्म कर दे, वहाँ पर काफ़ी बड़ा जख्म कर दे, छोटा जख्म कर दे, कैसा भी जख्म हो, तो वहाँ पर पट्टी मत बांधें, वहाँ पर स्टिचेस यानी टांके ना लगवाएँ, ये बहुत बेवकूफ़ी वाला काम है। उसे आपको क्या काम करना है, उस जख्म को खुला छोड़ दें और पानी से, साफ पानी से उसे धोते रहें, चलते हुए पानी से। चलते हुए पानी का मतलब है टंकी के नीचे आ जाएँ, रखे हुए पानी से मत धोएँ, टंकी चलाएँ और पानी से, साफ पानी से उसे धोते रहें। पंद्रह मिनट तक आप उसको जख्म को धोना है। कोई डिटर्जेंट आप इस्तेमाल कर सकते हैं, साबुन इस्तेमाल कर सकते हैं। धोने के बाद उस पर एंटीसेप्टिक आप लगा सकते हैं, वही बीटाडीन लगा सकते हैं या फिर अल्कोहल लगा सकते हैं आप। तो उसे ना तो आपको कवर करना है, आपको उसे खुला ही छोड़ना है। सवाल नंबर पाँच की पालतू कुत्ते ने हमें चाट लिया, काट लिया या फिर स्क्रैच हल्के से लग गए दांतों से या उसके नाखून से, तो क्या मुझे रेबीज हो जाएगा? देखिए, जो रेबीज वाला कोई डॉग है या कोई पेट है, वो दो से सात दिन के बीच में मर जाता है, उसकी लाइफ दो से सात दिन के बीच में है, उस पर आपको नज़र रखनी है। और ये आपको पता होता है, आप कोई पालतू कुत्ता अगर आपके पास है कि आपने उसे वैक्सीन लगवाई है या नहीं। अब कहते कि जी हमने वैक्सीन भी नहीं लगवाई है और हमने दो से सात दिन भी देख लिया है, तो भाई आप ये चीज़ नोट करें कि वो आपका पालतू कुत्ता बाहर तो नहीं गया था, कहीं किसी बाहरी कुत्ते के संपर्क में तो नहीं आया कि वहां पर कोई लड़ाई हुई हो या बाहरी कुत्ते ने उसे काटा हो, तो उसे रेबीज भी हो सकता है। अगर वो बाहर निकला ही नहीं है, घर घर में ही रहता है, तो आपको रेबीज नहीं होगा। उसे वैक्सीन लगी हुई है, आपको रेबीज नहीं होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखें। और अगर आपको यही नहीं पता है कि वो बाहर गया था नहीं गया था, इस चीज़ में डाउट है, तो दो से सात दिन के बीच में आप उसे, उस पर फोकस रखें, उसे देखते रहें, उसकी हरकत को देखते रहें। दो से सात दिन के भीतर वो मर जाता है, आपको कंफर्म हो जाएगा कि उसे रेबीज है या नहीं। सवाल नंबर छह, क्या कोई ऐसी वैक्सीन है जो एक बार लगाई जाए और पूरी लाइफ टाइम काम कर दे? जी नहीं, ऐसी कोई वैक्सीन नहीं है जो एक बार आप लगवाएँ और लाइफ टाइम के लिए आप सिक्योर हो जाएँ। आपको बूस्टर डोज लेनी होती हैं, आपको अलग-अलग डोज अलग-अलग समय पर लेनी होती हैं। जो क्लिनिक पर डॉक्टर होते हैं, पेट डॉग को देखते हैं, पेट एनिमल्स को देखते हैं, वो डोज लगवाते हैं, बूस्टर डोज लगवाते हैं हर साल या हर तीन साल में, हर छः महीने में, जो भी एक टाइम पीरियड होता है, तो वो आपको लगवानी होती है। बट ऐसी कोई वैक्सीन नहीं है जो एक बार लगवाएं और वो पूरी ज़िंदगी तक काम कर सके। सवाल नंबर सात, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने वैक्सीन का कोर्स पूरा कर लिया था, मैंने पांच वैक्सीन लगवा ली थी, पांच इंजेक्शन लगवा लिए थे, दस दिन बाद फिर से कुत्ते ने काट लिया, पंद्रह दिन बाद फिर से कुत्ते ने काट लिया, एक महीने बाद फिर से कुत्ते ने काट लिया, क्या मुझे दोबारा वैक्सीन लेनी पड़ेगी? तो देखिए, जब आप एक बार पूरी वैक्सीन का कोर्स कर लेते हैं, यानी पांच इंजेक्शन का कोर्स कर लेते हैं, तो आपको तीन महीने तक कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एक बार आपने वैक्सीन का कोर्स किया, तीन महीने तक आप सेफ हैं। भले ही पागल कुत्ता काट ले, सड़क छाप कुत्ता काट ले, घरेलू कुत्ता काट ले, आपको कोई इंजेक्शन लेने की जरूरत नहीं होती है।
लेकिन अगर तीन महीने से एक दिन ऊपर हो गया या चौथे महीने पर आपको कुत्ते ने काट लिया तो ऐसी कंडीशन में भी आपको केवल दो बूस्टर डोज लेनी है, एक तो ज़ीरो डे पर जिस दिन उसने काटा है और एक सातवें दिन पर। तो केवल दो आपको वैक्सीन लेनी होती है, यानी पाँच इंजेक्शन का इतना बड़ा असर है कि आपको दोबारा पाँच इंजेक्शन लेने की जरूरत नहीं है। तीन महीने के बाद अगर काटता है तो केवल दो इंजेक्शन ज़ीरो डे पर और सेवंथ डे पर। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई क्वेश्चन फिर से अधूरा रह जाता है तो आप कमेंट में डाल सकते हैं, फिर से मैं एक सीरीज लेकर के आऊंगा अलग क्वेश्चन की। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।